Hi friends and welcome to CareerKul, the educational Gurukul. इस वीडियो में हम लोग देख रहे हैं कि टॉप 10 engineering colleges कौन से हैं bangalore में। ये वीडियो <clears throat> दो पार्ट्स में होगा, दो पार्ट्स में ये वीडियो मैं बनाऊंगा। तो 1 टू 5 मैं पार्ट 1 में बनाऊंगा एंड 5 टू 10 जो रैंकिंग रही है bangalore में कॉलेजेस की वो मैं सेकंड वीडियो में बना दूंगा। इसमें दो चीजें हम लोग देखेंगे, एक है परसेंटेज प्लेसमेंट की कितना हुआ है और एक एवरेज या मीडियन सैलरी, मीडियन सैलरीज कितनी दी गई है उस कॉलेज में। थोड़े से मैं आपको, अ, एक तरह से जो इसका क्रक्स है वो बता दूं, आप देख के थोड़ा खुद भी हैरान होंगे कि UP के जो top colleges हैं, UP के जो top colleges हैं उनकी जितनी एवरेज सैलरी होती, उनकी जो टॉप सैलरी है, चलिए जो टॉप सैलरी है UP कॉलेज के लिए, वो तो फिर भी कहीं ना कहीं मैच हो रही है कि bangalore के top colleges में जो टॉप की सैलरी है वो कहीं ना कहीं मैच हो रही है, जितनी यहाँ पे है उतनी यहाँ पे है। बट एवरेज सैलरी या फिर मैं बोलूँ मीडियन सैलरी, वैसे एवरेज और मीडियन अलग होता है बट हम एक, अ, इंडिकेटर ले रहे हैं, इसलिए मीडियन सैलरी जो, अ, UP के top colleges की है वो bangalore के top colleges से 50% कम है, 50% कम है। bangalore की जो कॉलेजेस हैं उनकी मीडियन सैलरी इज ऑलमोस्ट इंडिया के जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं टॉप के उनको टच कर रही है और कहीं ना कहीं उनसे ज्यादा भी है। ये मैं आगे आपको दिखाता हूँ। मेरा नाम है सागर आनंद, मैंने एमटेक किया है technical university of Dresden Germany से, अ, 2013 में मैंने खत्म किया था। I am a certified career counsellor for the last 4 years मैं Career Counselling की फील्ड में ही काम कर रहा हूँ। तो हमारे पास जो सर्विसेज हैं, हम लोग 3 टेस्ट देते हैं जिसमें से हम पर्सनालिटी, एप्टीट्यूड और इंटरेस्ट टेस्ट लेते हैं और उसके साथ एक करियर सेशन और मेंटरिंग देते हैं। हमारी टॉप की सर्विस है। हम 2 टेस्ट लेते हैं, आप जो भी लेना चाहें, प्लस करियर सेशन। हम university selection देते हैं जिसमें हम आपको आपकी प्रोफाइल के हिसाब से 10 कॉलेजेस बताते हैं। हम पेरेंटल कंसल्टे-, कंसल्टेशन भी करते हैं अगर पेरेंट्स कंफ्यूज्ड हैं कि क्या उनके लिए सही है, there is a small gap in industry know how, उन्हें लगता है कि हम लोग हेल्प कर सकते हैं, definitely we do that. Uh, 20 minutes free रहता है, उसके बाद हम बहुत ही मिनिमल एक चार्जेस चार्ज करते हैं जो हमारे <clears throat> डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। study abroad प्रोग्राम में sop लिखना हो, lor लिखना हो, अ, या फिर आपको अपनी शॉर्ट लिस्टिंग करानी हो यूनिवर्सिटीज, या फिर आपको एप्लीकेशन कराना हो, we do this in a, uh, cost which can you can get by messaging us on the number that is given in the description below. तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। तो पहले जो आ रहा है कॉलेज नंबर 1 पे, नंबर 1 पे मैं इसलिए, इसलिए इसे 1 से शुरू कर रहा हूं कि आप देखेंगे नीचे नीचे जाते तक क्या इफेक्ट हो रहा है इनकी मीडियन सैलरीज पर। तो हम लोग, अ, पहले आते हैं इस पे, रमैया पे, ठीक है। तो एम एस रमैया जो है इसकी मीडियन सैलरी जो है 5.2 है, 5.2 लैक्स पर एनम, जो काफी अच्छी है। अगर आप यूपीटीयू के प्राइवेट कॉलेजेस की टॉप की सैल, मतलब, अ, टॉप के कॉलेजेस की मीडियन सैलरी देखेंगे तो लगभग 3.5 से, यहाँ तक कि आप 3.2 से भी शुरू कर सकते हैं और आपको ये 4.2 तक मिलेगा मीडियन सैलरी, ठीक है। तो ये यहाँ पे ऑलमोस्ट देखिए 1 लाख, 1.2 लाख के करीब, अ, डिफरेंस है। परसेंटेज प्लेसमेंट कितना है इनका? इनका जो प्लेसमेंट परसेंटेज है वो 75% है। अ, क्योंकि इनका कैंपस अच्छा है, प्लस ये बहुत पुराना कॉलेज है, इनकी फैकल्टीज जो हैं, अ, बहुत पुरानी और बहुत ही स्टेबल है, इसलिए नंबर 1 पे आ रहा है। बट अगर अब आप ट्रिपल आईटी को देखेंगे, ट्रिपल आईटी में आप मीडियन सैलरी जान के बहुत हैरान हो जाएँगे। इनको जो इनके वहाँ कोर्स है वो पीजी इंटीग्रेटेड ही होता है, और पीजी इंटीग्रेटेड कोर्स यानी कि बीटेक और एमटेक साथ में। और ये जो ट्रिपल आईटी है ये इंडियन इंस्टीट्यूट नहीं है, ये प्राइवेट कॉलेज है, ये है इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट। ये गलती मत करिएगा क्योंकि कई बार मेरे को कॉल आते हैं, लोग पूछते हैं कि इंडियन इंस्टीट्यूट, अ, bangalore कैसा है या हैदराबाद कैसा है। बट जो ट्रिपल आईटी bangalore है और ट्रिपल आईटी, अ, हैदराबाद है, वो लोग जो है डिफरेंट हैं, अ, from, uh, Indian Institute of Information Technology. तो इसकी जो मीडियन सैलरी है वो 18 लाख पर एनम है, 18 लाख पर एनम। तो 18 लाख पर एनम ये आईआईटी से भी ऊपर चला गया है। आईआईटीज की जो मीडियन सैलरी है वो 15 लाख तक रहती है, एक अराउंड राउंड अबाउट बता रहा हूँ, इससे ऊपर एक दो की होगी तो होगी, नहीं तो इससे ऊपर नहीं जाती। और इनकी 18 लाख है और इनका जो प्लेसमेंट परसेंटेज है वो 85% है। और ओवरऑल रैंक, ओवरऑल रैंक इनकी 862 है। सारे कॉलेजेस में अगर देखें तो 62 है, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम है, नया कॉलेज है, इंफ्रास्ट्रक्चर उतना बड़ा नहीं है, ये वजहों से रिसर्च में उतने मार्क्स नहीं मिले हैं, इसलिए इनकी रैंक पीछे है। नहीं तो अगर केवल हम लोग मीडियन सैलरी में बात करें तो ये बहुत ही ज्यादा हाई है। आरवी कॉलेज ऑफ engineering जो वहां का <clears throat> जाना माना कॉलेज है, और अगर आप, अ, परसेप्शन पे बात करेंगे, परसेप्शन यानी कि लोग किसको सबसे ऊंचा मानते हैं कॉलेज, तो आरवी का उसमें नंबर 1 रैंक आएगा। तो मीडियन सैलरी यहाँ की 8 लाख पर एनम है। तो 8 लाख पर एनम, यू नो ये किससे ज्यादा है? ये थापड़ से भी ज्यादा है इसकी मीडियन सैलरी, जबकि थापड़ काफी पुराना इंस्टीट्यूट है। यहाँ तक कि इसकी मीडियन सैलरी L N M I I T से भी ज्यादा है, जो कि काफी टॉप का कॉलेज है, और इसकी रिसर्च और इनके यहाँ जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो ये जो हो रहा है ना, ये जो मीडियन सैलरी ऊपर की तरफ भागे जा रही है इतनी ज्यादा, this is because of, this is because of Bangalore, this is because of Bangalore, this is because of the city, because of being the IT hub, the Silicon Valley of India. That's why these salaries are on the really higher side. And the placement percentage in RV is 83%, 83%. That means If we compare it with VIT, if we compare it with VIT, जो आमतौर पे people have been asking me, so VIT में placement percentage is almost 83%, uh, but the average salary there is 5.5 lakhs per annum. So RV College is a grade shade better than VIT in these two terms, but again RV College is on the 70th rank, on the 70th rank overall. Uh, this is because of number of students that are studying there, the faculty experience, and also because of, uh, the perception that it has got compared to VIT. So it lies lower in perception than VIT, but this is good enough. This is good enough. And इसमें घुसना उतना मुश्किल नहीं है जितना VIT में घुसना मुश्किल है at a lower, uh, CS के मैं बात कर रहा हूँ। तो आरवी कॉलेज में अगर आप कॉमेड के में अच्छी रैंक लाते हैं तो आपको आरवी कॉलेज मिल सकता है। मैं थोड़ा ये फिर से अपने को रिफ्रेश करना चाहूंगा। एक्चुअली आरवी में सीएस लेना और वीआईटी में सीएस लेना डिफिकल्टी लेवल में ऑलमोस्ट बराबरी आप कह सकते हो, because you have to be topper in their respective entrance exams. Fourth college पे आते हैं जो है BMS College of Engineering. BMS College of Engineering, if you think, if you like, if you think about it, you would not say that it is like the top college of Bangalore, like above RV or, uh, above MS Ramaiah, which is being shown in the rankings. Overall ranking of BMS Ramaiah is 73. Again, if you see, all these colleges are lying near to each other, like 59 was MS Ramaiah, 62 was Triple IT, and at 70 you had RV College. And so you can understand कि इनकी जो rankings है, research में इन्हें कम मिला है, faculty में comparatively थोड़ा सा कम मिला है, because median salaries में again BMS is at 7 lakhs per annum, and LMNIT जो कि बहुत ही अच्छा कॉलेज है, uh, this is also lying at median salary. If you look at it, it's 6.25, uh, lakhs per annum, तो इसके भी ऊपर जा रहा है। And with a lot of students, ऐसा नहीं है इनके यहाँ कम पढ़ रहे हैं, नियरली 1000 स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं, बट वीआईटी की रैंक इनसे ऊपर या एसआरएम की रैंक ऑलमोस्ट इनसे ऊपर इसलिए जाती है बिकॉज वीआईटी जो प्लेसमेंट करा रहा है वो करा रहा है तकरीबन जो है वो, uh, ऑलमोस्ट, uh, 3000 स्टूडेंट्स का, नहीं 2000 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट ऑलमोस्ट करा रहा है। एंड एसआरएम जो है ऑलमोस्ट 3500 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट कराता है एक साल में। और ये जो बीएमएस, ये मैं एक अप्रोक्सीमेशन बता रहा हूँ, ये ईयर टू ईयर चेंज होता है, but this is on a very higher side, on a very higher side, that's why इनकी रैंकिंग्स थोड़ी अच्छी होती है। प्लस इनको रिसर्च में, बिकॉज इनकी जो फैकल्टी है बहुत ज़्यादा फैकल्टीज हैं, बिकॉज स्टूडेंट ज़्यादा हैं तो फैकल्टी भी ज़्यादा होगी, फैकल्टी ज़्यादा है तो हेंस पेपर्स पब्लिश ज़्यादा होंगे, हेंस इन्हें, अ, रिसर्च में थोड़े ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं, इसलिए इनके ऊपर चले जाते हैं। और परसेंटेज प्लेसमेंट जो इसका है बीएमएस का वो 65% है, तो वो जो है अगर आप कंपेयर करोगे एसआरएम या फिर वीआईटी से तो वो कम आएगा, क्योंकि एसआरएम का जो प्लेसमेंट परसेंटेज है वो 93% है, अप्रॉक्स बता रहा हूं मैं, एंड वीआईटी का 83 टू 85% ओवरऑल प्लेसमेंट है, तो ये डिफरेंस एक आ जाएगा इसमें।
अब हम लोग फिफ्थ पे आते हैं, ये हमारा पार्ट वन यहाँ पे एंड हो जाएगा एंड पार्ट टू में जो है मैं आपको इसके आगे की यूनिवर्सिटी बताऊंगा। तो पेस यूनिवर्सिटी प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, अगर आप UP के स्टूडेंट हैं you might not even have heard of it. And इसका अभी एक्चुअली लखनऊ में इन लोगों ने काफ़ी मार्केटिंग करी है, हजरतगंज में इन्होंने काफ़ी अपने बड़े-बड़े पोस्टर्स एंड होर्डिंग्स लगवाए हैं एंड इन, इनकी फीस भी काफ़ी हाई है, इन, लेकिन इनकी मीडियन सैलरी आप देखेंगे that is also very nice, that is 6.5 lakhs per annum. And अगर आप इनके प्लेसमेंट परसेंटेज देखेंगे तो 70% है। तो अगर मैं UP के top colleges से कंपेयर करूं which is ABES या फिर KIET या फिर गलगोटिया, तो ये ऑलमोस्ट उनसे ज़्यादा अच्छा दिखा रहा है। एक्चुअली प्लेसमेंट परसेंटेज में भी ज़्यादा अच्छा है, प्लेसमेंट परसेंटेज में भी ज़्यादा अच्छा है ये इन लोगों से, और एवरेज सैलरी में भी ज़्यादा अच्छा है। जेएसएस नोएडा थोड़ा ले सकते हैं, बट स्टिल जेएसएस नोएडा की एवरेज सैलरी इससे कंपैरिजन में कोई कहीं लाई नहीं करती है। तो this is all because you know the city Bangalore, this is कि ऐसा तो है नहीं कि वहाँ के स्टूडेंट्स एकदम से बहुत अच्छे हो गए हैं या वहाँ की फैकल्टी एकदम से बहुत अच्छी होती हो गई है compare to the all faculties of Indian colleges, क्योंकि ये बहुत आगे लाई कर रहे हैं अपनी मीडियन सैलरीज में। So this is an indication why they are lying, because of the Silicon Valley, because of the location. So thank you very much. Do, uh, keep watching our channel. आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे college reviews, comparisons of different colleges, faculties के ऊपर वीडियोस हैं, सैलरीज के ऊपर एंड रिसर्च स्टैंडर्ड्स। तो कॉलेज रिव्यू में हम ये सब बताते हैं एंड हमारे पार्ट टू में नेक्स्ट फाइव कॉलेजेस होंगे।